हेलो दोस्तों स्वागत है आपका माय फार्मा टिप्स यूटूब चैनल पर आजम शुड़ो में रहबेजोल डियासर कैप्सूल के बारे में पुरी जन कर लिना ले कैप्सूल के क्या बेनेफिट है क्या साइड इफेक्ट है इस कैप्सूल से जुड़े सभी साओल का जाप आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो वीडियो का लास्ट इक जरू देखिए आरिस्टो फार्मसोटिकल कंपनी की ये 10 कैपसुल के स्ट्रिप आपको मेडिकल स्टोर पर 90 रुपए में मिल जाएंगी बताएगे कि मत समय के साथ कम या जादा हो सकती है दोस्तो ये कैपसुल खरिदने के लिए आपको डॉक्टर के प्रिस्किप्शन और सला की ज़रूत होती है ये डॉक्टर के परची पर मिलने वाली कैपसुल है बात करते हैं इसमें मौझूद कंटेन के बारे में जो पेट और आतों की गतिविदों को बढ़ाने के लिए वाचनतमत्र के उपरी हिस्से पर काम करता है जिससे खाना बहुत असानी से पेट से आगे की प्रक्रिया के लिए चला जाता है रबेपुजाल एक PPI है प्रोटान पंप इनहेबिटर जो पेट में एसलिटी की मात्रा को कम करता है और एसलिटी से सम्मझाव से रहात दिता है बात करते हैं इस कैपसुल की उज़ेस के बारे में डॉक्टर इसे किन-किन समस्स्था हम इस्तमाल करते हैं इस capsule को उपयोप पेट में अलसर होने की समस्या दूर करने के लिए डॉक्टर रोज करते हैं जिसे हम पेप्टिक अलसर कहते हैं पेप्टिक अलसर एक तरह का घाव है जो कि पेट के भीत्री हिस्से की परत में बोजन नली में और छोटी आग में विकसित होता है इप्टिक अलसर में पेट में दर्ध होता है और यह दर्ध नाबी से लेकर चाती तक महसुस होता है इस समस्या खुदूर करने के लिए डॉक्टर इस कैप्सुल का इस्तमाल करते हैं इसे मितली उल्टियानी की समस्या दूर करने के लिए भी डॉक्टर रोज करते हैं इस कैपसुल का उपयोग GERD जिसे हम गैस्ट्रो एसो फेगल रिफ्लेक्स डिसिस कहते हैं इस समसा कुदूर करने के लिए भी डॉक्टर इस कैपसुल करते हैं गर्ड एक दिर्गकालिन पाचन समधित समस्या है गर्ड तब होता है जब पेक में उत्पन एसिड आपकी बोजन नली में वापस आ जाता है इस रिफ्लेक्स के परिणाम सोरुप आपकी बोजन नली की अंद्रोनी सतर पर जलन होती है और गर्ड की समस्या हो जाती है इस समस्या को दूर करने के लिए भी डॉक्टर इस कैप्सुल का इस्तमाल करते हैं इस कैप्सुल का उपोयोग ऐसे डिटी की समस्या दूर करने के लिए भी डॉक्टर रूज करते हैं इस capsule का अन्य उज्जाने के लिए आप अपने डॉक्टर या फार्मसिस से संपर्ख कर सकते हैं, आपकी डॉक्टर उनके अनुभाँ से इस capsule का इस्तमाल अन्य समस्या पुदूर करने के लिए भी उज्ज कर सकते हैं, बात करते हैं इस capsule के डोसेस के बारे में, आप अपने समस से कम हो तो इस कैपसूल का डोस भी कम होगा इसलिए आप अपने समस्या अपने डॉक्टर को बता कर इस कैपसूल का डोस उनसे निच्छित कर ले इसे अपने मां से घर परना ले वह एक स्वेक्ती एन एडल्ट ये कैपसूल दिम में एक बार खाना खाने के आदे घंटी पहल तो आप तुरिंद अपने डॉक्टर से संपर्क करें इस कैपसूल के इस्तमाल से आपको दर्स्त, पेट में दर्द, मुव में सुका पनाना, सिर्दर्द, चक्कर आना, कमजोरी ये कुछ सैडिफिक्ट हो सकते प्रिक्वेशन, इस कैपसूल के उस्तमाल से कोई सैडिफिक्ट होता है या फिर आपको इस कैपसूल में मौझूद गंटेंस एलर्जी है तो आप इस कैपसूल का यूज़न न करें अगर आप पहले से कोई आन्य मेडिसे, टैबलेट, कैपसूल ले रहे हो तो उसकी सुचना अपनी डॉक्टर या पार्मसिस को आवश्य दे इसो जैसे इस कैपसूल का ड्रग इंट्रेक्शन या और उटोसोनिक की संभावना कम होती है अगर आप को लिबर या फिर किड्न दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से helpful information मिले हो तो वीडियो को लाइक करें और माय फार्मा टिप्स यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें इस चैनल पर आपको हमेशा मेडिसेंदोस मिलत रहेंगे थैंक्यू फार वाचिंग इस वीडियो